नमस्कार दोस्तों, इनकी उम्र 41 इयर्स प्लस फोर मंथ की है। इनका बेसिक सवाल है, क्या मैं मेरा खुद का घर और कार ओनर बनूंगा? यस, बनोगे। इन्होंने जीवन भर संघर्ष इनके हाथ में दिख रहा है। अभी तक काफ़ी कष्टपूर्ण समय निकाला होगा इन्होंने और काफ़ी लंबे समय से कष्ट उठा रहे। पहले जीवन रेखा की वजह से, राहु रेखाओं की वजह से, धन रेखा की खराबी की वजह से। अच्छा, संघर्ष इनका पूरा नहीं होने वाला, संघर्ष तो चलते रहेगा, पर अब आने वाले समय में इनके पास इनकम इंक्रीज हो जाएगी। ये एक एडवांटेज इनको मिलने वाला है। जो छत्तीस से ये पैसा नहीं देख रहे, वो आगे पैसा देखेंगे और साथ में तकलीफें तो रहेगी। मैं एक एक करके सारी वस्तुओं को आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुष आकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। यहाँ से अगर ये हाथ चौड़ाई कम है और यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा हो तो व्यक्ति या तो जॉब करता है या पार्टनरशिप में बिजनेस करता है। इंडिविजुअल बिजनेस करने में इनको हमेशा घबराहट होती है। इस पाम को देखें तो ये रेक्टेंगल पाम भी है और साथ में चौड़ाई लिए हुए भी है। चौड़ाई मीन्स मेहनती इंसान और रेक्टेंगल का मतलब होता है व्यक्ति सेल्स और मार्केटिंग में एक्सपर्ट। ये बहुत ज़्यादा म्यूजिक लवर इंसान भी होंगे, बहुत ज़्यादा। इस तरह का अगर चंद्र पर्वत बाहर से उभार निकले तो आंख मूंद के कह दीजिए कि आप म्यूजिक लवर हो, यानी संगीत के शौकीन होते हैं। फेलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है, और सेकंड फेलेंज बहुत ज़्यादा बड़ा है तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे। और अंगूठा चाहिए उतना मांसल नहीं है जितना हाथ है, वो हिसाब का मांसल नहीं है, तो कॉम्प्रोमाइज़ नेचर होता है व्यक्ति का। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। ये उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना पाई जाती है। सूर्य की उंगली अति बड़ी, ये हिम्मती स्वभाव के लोग होते हैं। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते।
ये उंगली थोड़ी सी टिल्ट हो रही है, तो इस तरह की टिल्ट जब उंगली होती है तो व्यक्ति में पैसा कमाने की ललक भरपूर रहती है। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। बुध पर्वत पर खड़ी बड़ी बड़ी लाइन है, इनको बुढ़ापे में भी अच्छी इनकम इनको जीवन में आएगी। यहाँ पर एक ट्रायंगल है बुध पर्वत पर। ये लोग इनोवेटिव माइंड के रहते हैं, इनके सामने कोई भी साधारण वस्तु भी रख दो उसमें कुछ ना कुछ नयापन, या तो आपको सुझाव देंगे नएपन का, या उसको नया बनाने की कोशिश करेंगे। ये इनकी खासियत होती है। बहुत सारी लाइन है, ऐसे लोग दो चार भाषाओं के जानकार होते, वाणिज्य में एक्सपर्ट होते, यानी बिजनेस में। सुंदरता भी देती है ये लाइन। और बुध पर्वत बहुत ज़्यादा उभार वाला है तो व्यक्ति को सुंदरता भी अच्छी मिलती है और वाणी मीठी होती है। यहाँ पर इनके यश साइन भी है तो व्यक्ति को यश भी प्राप्त होता है जीवन में। ये एक स्क्वायर साइन बन रहा है। अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लाइन है नहीं और बहुत बड़ा स्क्वायर साइन है। इनके यहाँ पर ट्रायंगल भी है, देखिए आप। या तो ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करेंगे, पर यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लाइन कोई शो नहीं हो रही है, तो हो सकता है इनके संतान विदेश जाए और विदेश से धन प्राप्त करे, ऐसे संयोग भी बने, क्योंकि बहुत बड़ा स्क्वायर है ये, इंटरनेशनल हो सकता है इनके संतान कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने और फिर विदेश सेटल हो जाए। इस तरह के योग इनके हाथ में क्लियर कट समझ में आ रहे हैं, विदेश से धन प्राप्ति के योग है, या ये खुद ही विदेश चले जाए जीवन के किसी न किसी मोड़ पर। पर इंटरनेशनल लेवल का काम, अब ये जो जानकारी रख रहे उसमें तो कहीं दिख नहीं रहा है, पर भाग्य कब पल पलटता है कह नहीं सकते। और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहते हैं, आस आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में बल्ले बल्ले है, इस तरह की लाइफस्टाइल होती है इनकी। अब इनके सन माउंट पर चलते, एक यहाँ पर है साइन इनके और एक यहाँ पर भी है।
इनके हाथ में कोई बहुत बड़ी साइनें नहीं है। तो छोटी छोटी साइन है, तो बहुत ज़्यादा साइन है तो मैं नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अमीर बनेंगे, ऐसा हाथ तो नहीं है। और यहाँ पर ट्रायंगल भी बन रहा है, तो व्यक्ति के मन की इच्छा पूरी करवाता ही है। जब यहाँ पर उभारो तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता, आलस्य से फील होता है। एक बार बेड से उतर गया उसके बाद एक्टिव रहता है व्यक्ति। यहाँ पर विद्या रेखा भी है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं। शनि पर्वत फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता। Jupiter mount बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक सुख अच्छा मिलता है। खाने के शौकीन होते हैं ये लोग, सुनाने की आदत होती है, सुनने की आदत नहीं होती, और इनको इज्जत भी अच्छी मिलती है। कहीं पर भी गए तो चार लोग उठकर जगह देंगे, इज्जत भी भरपूर मिलती है। पर केवल एक ही माइनस पॉइंट होता है, सुनने की आदत नहीं होती। और खाना खिलाने का शौक बहुत बहुत होता है, दूर दूर तक खाना खाने के लिए चले जाएंगे। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी उत्तम है। इस तरह का अंदरूनी मंगल हो तो शारीरिक ऊर्जा काफ़ी उत्तम रहती है व्यक्ति की। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा। ऐसे लोग जब किसी से मिलते हैं एनर्जी के साथ मिलते हैं, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। ये ट्रायंगल बना हुआ है इनके हाथ में, ये व्यक्ति को कवि बनाता है, विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। और चंद्र पर्वत तो अति उत्तम है ही है, तो व्यक्ति का विदेश से संबंध आता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। तो ये सारे एडवांटेज व्यक्ति को मिलते हैं।
शुक्र पर्वत व्यवस्थित है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण होते हैं। अब इनकी हृदय रेखा जिस तरह की है, ये लोग भावुक होते हैं, भावनाओं में निर्णय लेते हैं। इनको लोग भावनाओं से खेलकर इनका फायदा भी उठाते हैं, यानी इनको नुकसान में भी डालते हैं। सबका भला करने वाले होते हैं, एक तरह के देवदूत होते हैं ये लोग, किसी का बुरा सोच ही नहीं सकते ये लोग। और प्यार का प्रदर्शन करना इनकी खासियत होती है। पत्नी के पीछे पीछे रसोई में घूम, रसोई घर तक पहुंच जाना, ये इस तरह की हरकतें इनके हाथ में हाथ डाल के चलना, ये इस तरह की हरकतें इनमें पाई जाती है। और इस तरह की लाइनें जाए तो मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे और पैसा वापस नहीं आएगा। अब माइंड लाइन देखिए कितनी उत्तम है, पूरी यहाँ से चल रही है, नहीं एक्चुअल में चल रही है यहाँ से है, तो प्लानिंग भरपूर बनाते होंगे और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहते होंगे, इम्प्लीमेंट नहीं होते होंगे। और ये जब लाइन आपकी यहाँ से निकलती है और ये माइंड लाइन देखिए इनकी वेवी होती है, ये जब इस तरह से वेवी माइंड लाइन होती है तो ऐसे लोगों के विचार एक तरह से टिके नहीं रहते। थोड़ी देर में ये विचार किया, थोड़ी देर में दूसरा विचार किया, स्थिरता नहीं होती माइंड में। अभी इन्होंने सोच लिया कि यहाँ जाना है और अचानक माइंड चेंज करेंगे और दूसरी जगह चले जाएंगे, तो ये मानसिकता इनकी रहती है। वेवी माइंड होता है ये ये वेवी माइंड हर जगह हर सब्जेक्ट में अच्छा लगता है इनका, हर जगह, चाहे वो आर्थिक हो, सामाजिक हो, पारिवारिक हो, कोई भी सब्जेक्ट रहा, हर जगह पे इनका वेवी माइंड चलता है। पर माइंड लाइन भरपूर बड़ी है तो निरीक्षण शक्ति भरपूर होगी, ज्ञान लेने की भरपूर कोशिश करते होंगे, सोने के पहले भी कोई ना कोई ज्ञान लेकर ही नींद आती होगी। और धीरे धीरे थोड़ी सी नीचे जा रही है तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता आती जाएगी। अब इनकी जीवन रेखा पर चले, तो देखिए यहाँ तक ये थर्टी एट का पीरियड इनका, थर्टी एट के आसपास प्लस माइनस छः छः महीने बारह महीने पकड़ लेना। अब ये माइंड लाइन इनकी, ये माइंड लाइन, और इसके पहले पता नहीं चलता ये जीवन रेखा है कि माइंड लाइन है, इसका जजमेंट नहीं दे पाते, तो इसमें नहीं जाते ज़्यादा डीप में, हम केवल राहु रेखा को काउंट करते हैं। इस लाइन ने यहाँ पर इनकी शादी कराई, ये एज ऑफ ट्वेंटी फाइव में इनकी शादी हुई। एक राहु रेखा आई एज ऑफ थर्टी एंड हाफ में, उसके बाद एक राहु रेखा आई थर्टी फोर में, फिर थर्टी सिक्स में, और फिर थर्टी सेवन या थर्टी एट में। और इस तरह से इनका जीवन इन राहु रेखाओं की वजह से डिस्टर्ब रहा होगा। और इधर ये माइंड लाइन होगी तो ये भी पीरियड इनका काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा होगा, और जीवन रेखा होगी तो इतना संघर्षपूर्ण नहीं रहा होगा। पर जिस तरह से ये बता रहे थे वो हिसाब से तो संघर्षपूर्ण रहा ही होगा, क्योंकि मैंने ज़्यादा कोई डीप में कोई ज़्यादा सवाल पूछे नहीं इनसे। और देखिए एक बदलाव इनके यहाँ पर आया होगा और एक बदलाव ये ये थर्टी एट का है और उसके तीन साल के आसपास और एक बदलाव आया होगा। अब ये जो बदलाव होते हैं चार तरह के होते हैं, देश बदलना, घर बदलना, शहर बदलना या व्यवसाय बदलना। ये लगभग तीन या चार साल के आसपास और एक पहले बदलाव आया होगा। और इसके बीच में भी माइंड लाइन थी नहीं, यहाँ तो क्लियर कट है, जीवन रेखा थी नहीं, इस पार्ट में तो क्लियर कट है, पर इसके आगे की ये लाइन का पता नहीं चलता कि ये माइंड लाइन है या जीवन रेखा है। तो यहाँ पर और जीवन डिस्टर्ब रहा होगा, पता ही नहीं चलता होगा कौन सी दिशा में जाना है। और थर्टी सेवन थर्टी एट के आसपास इन्होंने व्यवसाय बदला और उसके बाद देखिए ढाई साल में ये राहु रेखा आ गई व्यवसाय बदलने के, और जो अभी भी चल रही है। उसके दो साल के बाद और एक राहु रेखा आएगी फोर्टी फोर में। फोर्टी सिक्स में एक हल्की सी राहु रेखा है, बहुत बड़ी नहीं है, ये बड़ी बड़ी है, और उसके पहले भी आपको काफ़ी बड़ी बड़ी राहु रेखाओं ने काटा है।
फोर्टी फोर के बाद फोर्टी सिक्स बहुत लाइट राहु रेखा है, forty four sorry forty four forty and half, फिर फोर्टी टू एंड हाफ और फोर्टी फोर बहुत लाइट है, इसका पता भी नहीं इतना चलेगा आपको। उसके बाद छोटी छोटी हल्की सी फोर्टी नाइन और फिफ्टी में भी है। फिर एक बहुत बड़ी राहु रेखा आएगी फिफ्टी फोर के आसपास, ये आपको पता चलेगा। ये अभी तक की सबसे बड़ी राहु रेखा है। ये आपको लगभग नहीं नहीं तो भी सवा से डेढ़ साल परेशान करेगी ये। पर ये नेगेटिव के साथ साथ एक पॉजिटिव भी है और एक और नेगेटिव है, एक ऑफशूट है और यहाँ पर ट्रायंगल बन रहा है, तो कोई ना कोई प्रॉपर्टी भी आपको आएगी इसी पीरियड में। और एक कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ होगी आपके जीवन में इस पीरियड में। उसके बाद ये छोटी छोटी राहु रेखा है, एक फिफ्टी सेवन में है, फिफ्टी नाइन में है और सिक्सटी के आसपास है। ये छोटी छोटी है और इसके आसपास ही आपका बदलाव आएगा, फिफ्टी नाइन सिक्सटी के आसपास। यहाँ पर देश बदलोगे, घर बदलोगे, शहर बदलोगे या व्यवसाय बदलोगे, चार बदलाव जो मैं कहता हूँ उसमें से कोई ना कोई एक होगा। और ये लाइन आगे चलेगी, फिर आपको एक सिक्सटी नाइन के आसपास ऑफशूट मिलेगा, सेवेंटी वन के आसपास ऑफशूट मिलेगा और सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के आसपास एक ऑफशूट मिलेगा। और जीवन रेखा उत्तम है, पूरी व्यवस्थित है। अब यहाँ पर एक स्क्वायर भी बन रहा है, तो ऐसे लोग सच्चाई पसंद इंसान भी होते हैं, इनको झूठ पसंद नहीं आता। अब इनकी धन रेखा को देखें तो एक कट इनकी उम्र, ये कोई पारिवारिक खर्च आया होगा, ये होगा लगभग ट्वेंटी एट के आसपास। उसके बाद एक कट इनको लगा थर्टी टू के आसपास।
फिर एक कट ये नज़र आ रहा है थर्टी फाइव के आसपास। तो यहाँ तक तो धन रेखा अच्छी थी, और बाकी के समीकरण अच्छे नहीं होने के कारण उतना ग्रोथ नहीं मिला होगा। फिर थर्टी सिक्स से इनकी धन रेखा बिगड़ी अप टू यहाँ तक, और ये पीरियड होगा अभी वर्तमान तक फोर्टी वन तक, और उसमें ये एक कट लगा थर्टी एट का। यहाँ पर भी अच्छा खासा नुकसान इनको गया होगा। अब यहाँ से इनकी इनकम तो स्टार्ट हो जाएगी काफ़ी अच्छी तरह, क्योंकि स्ट्रांग धन रेखा है, और एक इन्वेस्टमेंट होगा इनके जीवन में फोर्टी फोर के आसपास। हो सकता है इसी पीरियड में ये यहाँ पर कोई प्रॉपर्टी खरीद ले, इन्वेस्टमेंट, बड़ा वाला इन्वेस्टमेंट होगा। यहाँ जो पैसे कमाए होंगे वो यहाँ खर्च हो जाएंगे, और ये धन रेखा तो इनको कर्ज में भी डाली होगी। फिर एक कट, कट लगेगा यहाँ पर, ये कट लगेगा फोर्टी एट के आसपास। यहाँ थोड़ा बड़ा आर्थिक नुकसान इनको झेलना पड़ेगा। फिर उसके बाद धन रेखा व्यवस्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यहाँ पर इतनी सुंदर धन रेखा नहीं दिख रही है, पर क्लोजअप में जो इंक लगा है उसमें एक अलग ही कहानी सामने आ रही है। फिफ्टी सेवन से इनके धन रेखा पर यहाँ पर फिश साइन बनी हुई है, और ये पीरियड होगा इनको, ये साइन का मिलेगा फिफ्टी सेवन से लेकर सिक्सटी वन तक। यहाँ अच्छा खासा धन आएगा इनके पास, चार पाँच साल और ज़्यादा धन आएगा। फिर उसके बाद ये अप टू एंड तक व्यवस्थित धन रेखा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सिक्सटी वन के बाद भी। तो ये इस तरह की इनकी जीवन शैली रहेगी। अब ये जो संघर्ष था, ये देखिए यहाँ तक धन रेखा फूली हुई थी या सूजन भरी बोलो, और ये वर्तमान पीरियड, ये जैसे ही राहु रेखा पूरी होगी इनके जीवन में धन की प्राप्ति तो ज़्यादा आनी चालू हो जाएगी, और ये इन्वेस्टमेंट आएगा और ये एक नुकसान देगी, ये बड़ा नुकसान जाएगा इनको। उसके बाद वापस इनकम होगी। फिर यहाँ तो मैं बता ही चुका हूँ, धन रेखा की फिश साइन जो कसरत करा के पैसा देगी, यानी यहाँ पर जब धन रेखा पर फिश साइन होती है तो एक्सरसाइज करवाती है, और उसके बाद भी अच्छी धन रेखा है।
तो ये राहु रेखा इनको जहाँ जहाँ बड़ी बड़ी है, छोटी छोटी तो इतनी कोई परेशानी नहीं देगी, पर बड़ी बड़ी परेशानी जो जो मैंने बताई है वीडियो के अंदर, जहाँ जहाँ आपको डार्क दिखे वो बड़ी धन राहु रेखा है, वो आपको परेशान करेगी। बाकी धन रेखा का प्रॉब्लम तो आगे सॉल्व हो रहा है, और जो एक बहुत बड़ा कट है वो आपको 48 के आसपास आर्थिक नुकसान बढ़ा देगा, पर घबराने की ज़रूरत नहीं, उसके बाद भी इनकम आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है, तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।